एक होमोजेनियस इक्वेशन जिसकी डिग्री दो हो, ओरिजिन से पास होने वाली पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस को रिप्रेजेंट करती है। ये हम जानते हैं बच्चों। हमारे पास में इक्वेशन है, सपोज कीजिए a x square plus two h x y plus b y square is equal to zero. We know that it is a homogeneous equation of degree 2. So obviously it is representing two straight lines. बच्चों ये दो स्ट्रेट लाइंस को रिप्रेजेंट करेंगे। उन दोनों ही लाइंस की खासियत ये होगी कि वो दोनों ही लाइंस बच्चों ओरिजिन से पास होंगी, बिल्कुल होंगी साहब। और उन दोनों लाइंस के बीच में बच्चों दो एंगल्स बनेंगे, एक एंगल इन दोनों के बीच में ये बनेगा और एक एंगल उन दोनों के बीच में ये बनेगा। इन दोनों लाइंस के बीच बच्चों जो दो एंगल्स बने हैं, इन दोनों ही एंगल्स के बाइसेक्टर की इक्वेशन हमें फाइंड आउट करनी है। बच्चों बाइसेक्टर क्या होता है? बाइसेक्टर इज बेसिकली वो लाइन बच्चों जो एंगल को दो इक्वल पार्ट्स में बाइसेक्ट कर दे, which divides angle into two equal parts, जो कोण को बच्चों दो बराबर भागों में विभाजित कर दे। एंगल बाइसेक्टर की विशेषता ये होती है साहब कि एंगल बाइसेक्टर के किसी भी पॉइंट से गिवन लाइंस पर परपेंडिकुलर ड्रॉप किए जाएं तो उन परपेंडिकुलर की लेंथ बच्चों सेम होती है। Angle bisector can also be defined as the locus of a point, length of perpendicular from which to two given lines are always equal. बच्चों इस बाइसेक्टर के किसी भी पॉइंट से अगर मैं इन दोनों लाइंस पर परपेंडिकुलर ड्रॉप करूंगा तो परपेंडिकुलर की लेंथ सेम आएगी। इस बाइसेक्टर के किसी भी पॉइंट से इन दोनों लाइंस पर मैं यदि परपेंडिकुलर ड्रॉप करूंगा साहब तो जो परपेंडिकुलर की लेंथ इसकी आएगी वही इसकी आएगी, ये बात आप लोग जानते हैं। अब ये हम जानते हैं साहब, ये जो इक्वेशन है ये ओरिजिन से पास होने वाली लाइंस को रिप्रेजेंट करेगी। So let first line is y equals to m one x और सेकंड लाइन जो है साहब वो y equals to m two x. तो इनके बीच में बच्चों यहाँ पर दो बाइसेक्टर बनेंगे, एक बाइसेक्टर बनेगा बाइसेक्टर वन और दूसरा बाइसेक्टर बनेगा बच्चों बाइसेक्टर टू। हमें इन दोनों बाइसेक्टर्स की कंबाइंड इक्वेशन बतानी है, मतलब उसकी भी पेयर ऑफ लाइंस की इक्वेशन हमें बतानी है। तो चलिए साहब, कोई हर्ज नहीं, हम लोग काम करते हैं। बच्चों हम लोग जानते हैं कि अगर हमारे पास में एक लाइन है a one x plus b one y plus c one is equal to zero और दूसरी लाइन है a two x plus b two y plus c two equals to zero. भाई आपके पास में एक लाइन है ये a one x plus b one y plus c one equals to zero और एक है a two x plus b two y plus c two equals to zero. तो इनके एंगल बाइसेक्टर्स की इक्वेशन क्या होती है बच्चों? इनके एंगल बाइसेक्टर्स की इक्वेशन होती है, आप लोग जानते हैं कुछ ये। और ये कैसे आई थी बच्चों? ये आई थी उसकी डेफिनेशन से ही कि bisector is basically defined as the locus of a point, lengths of perpendicular from which to two given lines are always equal. तो वही यहाँ पर बात हो रही है बच्चों की बाइसेक्टर के किसी भी पॉइंट से इन दोनों लाइन पर परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे तो परपेंडिकुलर की लेंथ इक्वल होगी। उस बेसिस पर आपके पास में बाइसेक्टर की इक्वेशन ये आती है, एक बार प्लस देकर एक बार माइनस देकर ऑब्वियसली दोनों लाइन्स के बीच में दो एंगल, एक थीटा तो दूसरा दूसरा एंगल ऑब्वियसली 180 माइनस थीटा होगा, क्योंकि एक लाइन पर पूरा एंगल जो होता है साहब वो 180 डिग्री का होता है। तो अगर एक थीटा है तो दूसरा 180 माइनस थीटा होगा, और उस आधार पर मैं कह सकता हूं कि इनके बीच में दो बाइसेक्टर्स बनेंगे और उन दोनों बाइसेक्टर्स की इक्वेशन ये आएंगी बच्चों। ठीक इसी तरह से अब यहाँ पर मुझे इन दोनों बाइसेक्टर, ये जो दोनों लाइन्स है हमारे पास में, इन दोनों लाइन्स के बाइसेक्टर्स की इक्वेशन बतानी है। तो चलिए साहब, पहले ही लाइन की इक्वेशन है y minus m one x equals to zero और दूसरी लाइन है बच्चों y minus m two x is equals to zero. Equation कैसे बनेगी बच्चों, बड़ा सिंपल सा तरीका है, y minus m one x over under the root of a square plus b square, कुछ ऐसी पिक्चर बनेगी बच्चों, और is equals to plus minus और यहाँ पर y minus m two x over under the root of m two square plus one square. ये लीजिए, आपने यहाँ पर y minus m one x upon under the root of a square plus b square, यहाँ पर भी वही पिक्चर बनेगी बच्चों, वेल एंड गुड। अब क्या करोगे, अब ये करोगे साहब कि y minus m one x over m one square plus one, और यहाँ पर इस प्लस माइनस को आप यहाँ ले आएंगे बच्चों, या यूं कहा जाए कि चलिए आप एक बार प्लस लेंगे, चलिए मैं एक काम करता हूँ, लगे हाथ तो यहीं पर साथ में ले आता हूँ। ये आ गया आपके पास में बच्चों। सो जब आप लेफ्ट हैंड पर लेकर आएंगे तो प्लस वाला माइनस और माइनस वाला प्लस हो जाएगा, ये आपके पास में आ गया। तो उस बेसिस पर आपके पास में क्या होगा बच्चों, एक बाइसेक्टर की इक्वेशन क्या होगी, एक बाइसेक्टर की इक्वेशन होगी ये कुछ साहब, ये लीजिए, एक बाइसेक्टर की इक्वेशन होगी ये। ऑब्वियसली उन दोनों लाइंस के बीच में दो एंगल्स हैं, तो उन दोनों लाइंस के बीच में दो ही एंगल्स आएंगे, तो चूंकि दो एंगल्स हैं इसलिए दो बाइसेक्टर्स आएंगे। एक बाइसेक्टर की इक्वेशन होगी ये और दूसरे बाइसेक्टर की इक्वेशन होगी, एक सेकंड, दूसरे बाइसेक्टर की इक्वेशन होगी यहाँ पर कुछ ऐसी, ये लीजिए, प्लस ले हो जाएगा भाई, एक बार माइनस लिया और एक बार नेचुरल सी बात है प्लस लिया, ये आ गया आपके पास, ये साहब कुछ रहा आपके पास, ये दूसरा बाइसेक्टर। भाई इन दोनों लाइंस के बीच में दो बाइसेक्टर बनेंगे, एक बार माइनस लेकर और एक बार प्लस लेकर, आपके पास में ये आ गया। तो ये दोनों बाइसेक्टर्स की इंडिविजुअल इक्वेशन हो गई भाई, पहले बाइसेक्टर की इक्वेशन ये हो गई, दूसरे बाइसेक्टर की इक्वेशन ये हो गई, तो ये तो उनकी इंडिविजुअल इक्वेशंस हो गई, हो गई। अब अगर मैं इनकी कंबाइंड इक्वेशन निकालना चाहता हूं साहब, मैं तो इनकी पेयर की इक्वेशन निकालना चाहता हूं, तो पेयर की इक्वेशन क्या होगी भाई, these are the equations of angle bisectors, but अगर मुझे equation of pair of angle bisectors निकालना हो, मुझे ये जो एंगल बाइसेक्टर्स हैं बच्चों इसकी पेयर की इक्वेशन निकालनी हो, how to find out that बच्चों, तो वो फाइंड आउट करने का तरीका is not a big deal. Y minus m one x over under the root of one plus m one square minus y minus m two x over one plus m two square, ये लीजिए। अब y minus m one x over under the root of one plus m one square plus y minus m two x over one plus m two square is equal to zero. ये आपके पास में आ जाएगी बच्चों। आपने उन दोनों इक्वेशंस को मल्टीप्लाई कर दिया। भाई जब आप दो लाइंस की इक्वेशंस को एक साथ मल्टीप्लाई कर देते हो तो आपको मिलती है उनकी पेयर ऑफ लाइंस की equation. Simple, that what we are doing over here. आपके पास में बच्चों एक लाइन ये थी, एक लाइन ये थी, मतलब आपको उनके बाइसेक्टर की इक्वेशन निकालनी यूजिंग दिस आइडेंटिटी। मेरे पास में ये आई, प्लस माइनस को मैं एल एच एस पे ले गया, तो एक बार माइनस लेकर एक बार प्लस लेकर, एक बाइसेक्टर इससे आएगा, एक बाइसेक्टर इससे आएगा, दोनों को कंबाइंड इक्वेशन के रूप में चेंज करना है, इसलिए इनको हम इस तरह से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब यहाँ पर ये काम करना भी कोई बड़ा काम नहीं होगा बच्चों, हम लोग जानते हैं a minus b into a plus b क्या होगा। चलिए मैं वो भी कर देता हूँ। ये क्या होगा बच्चों, ये हो जाएगा ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर ये हो गया, और अपॉन में बी स्क्वायर कर देंगे तो रूट हट जाएगा साहब आपके पास में a square minus b square, b square की वैल्यू ये लीजिए, a square minus b square, और आर एच एस पर क्या साहब ये लीजिए। भाई आपने क्या देखा यहाँ पर, a minus b into a plus b, a square square कर देंगे, यहाँ पर भी स्क्वायर कर देंगे रूट हट जाएगा, बी स्क्वायर यहाँ पर भी स्क्वायर कर देंगे। अब उसके बाद में आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई क्या करना है, एलसीएम लेना है, one plus m two square का यहाँ पर multiply, one plus m one square का यहाँ मल्टीप्लाई, फिर वाई वाई स्क्वायर एक साथ लिख दीजिए, एक्स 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 स्क्वायर साथ में लिख दीजिए। वो हल्का फुल्का आपको मैनिपुलेशन करना पड़ेगा। आपको जब आप ये सारा काम करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं m one plus m two की जरूरत पड़ेगी, जो आप पहले से जानते हो बच्चों, minus two h upon b होता है और m one into m two होता है ए अपॉन बी। कंडीशनली इस पेयर ऑफ लाइन के जो कंपोनेंट लाइंस हैं बच्चों वो ये और ये हों, ये आप जानते हैं। सो आप एक काम कर सकते हैं बच्चों, इसका स्क्वायर करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे, फिर वाई वाई स्क्वायर को एक साथ में, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर को एक साथ में। फाइनली बच्चों जो सारा मैथमेटिक्स लगाएंगे, मैं थोड़ा बहुत नहीं लिख रहा हूँ, आप खुद भी कर सकते हैं बच्चों। तो वो जो इक्वेशन आपको मिलेगी बच्चों वो मिलेगी x square minus y square upon x minus y is equal to बच्चों ए बी अपॉन एच। यस, एक मिनट, आपको यहाँ पर जो इक्वेशन मिलेगी वो मैंने थोड़ी सी गलत लिख दी बच्चों, x square minus y square upon a minus b is equal to x y upon h. ये आपके पास में बच्चों इनकी बाइसेक्टर की इक्वेशन आ जाएगी।
फाइनली बाइसेक्टर की इक्वेशन जो है, थोड़ा बहुत मैंने जैसा आपसे कहा कि आप इसका मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे, इसका मल्टीप्लाई यहाँ पर करेंगे, फिर कुछ कुछ चीज़ें कॉमन आ जाएंगी, कैंसिल भी हो सकती हैं संभवतः, और फाइनली आपको मिलेगा क्या बच्चों, x square minus y square upon a minus b is equals to x y upon h. So this is their angle bisector. आप चाहें तो इसे आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि h into x square minus y square minus a minus b into x y is equals to zero. आप देख सकते हैं बच्चों, ये जो बाइसेक्टर आपके पास में आया है, ये जो बाइसेक्टर की इक्वेशन आपके पास में आई है बच्चों, बहुत इत्मीनान से अगर आप ध्यान दें तो आप एक बात पाएंगे कि ये जो इक्वेशन आ रही है बच्चों, this is a homogeneous equation. ये कौन सी इक्वेशन है बच्चों? ये एक होमोजीनियस इक्वेशन है, होमोजीनियस इक्वेशन है क्योंकि आप कोई भी टर्म में देख लीजिए एक्स और वाई की पावर्स का सम सेम आ रहा है, बाकायदा टू ही आ रहा है। सो ये एक होमोजीनियस इक्वेशन है। ऑब्वियसली इनकी जो, इनके जो एंगल बाइसेक्टर्स होंगे वो इन्हीं के इंटरसेक्शन पॉइंट से पास होंगे। इनके जो बाइसेक्टर्स होंगे वो इन्हीं के इंटरसेक्शन पॉइंट से पास होंगे, वो तो स्वाभाविक बात है उसी पॉइंट से पास होने। और साथ में एक और बात भी है बच्चों, अब वो इन्हीं के इंटरसेक्शन पॉइंट से पास होंगे मतलब वो भी ओरिजिन से पास होंगे। तो देखो आप, ये होमोजीनियस इक्वेशन बन रही है मतलब ओरिजिन से पास होने वाली हो गई, और डिग्री टू है मतलब दो लाइंस हो गई, हो गई। और एक और बात आप लोग जानते हो, दो लाइंस के बीच में एंगल कुछ भी हो, दो लाइंस के बीच में एंगल कुछ भी हो, one thing you must be knowing कि दो लाइंस के बीच में एंगल कुछ भी हो, इनके जो एंगल बाइसेक्टर्स होते हैं वो हमेशा म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं। बिकॉज एक एंगल थीटा है, एक एंगल 180 माइनस थीटा है, तो उस बेसिस पर आप अगर दोनों बाइसेक्टर्स के बीच में एंगल निकालोगे तो वो ठप्पा लगा हुआ है उस बात का साहब कि वो तो 90 डिग्री ही आएगा। कितना आएगा साहब? 90 डिग्री। तो आप देखिए ना, यहाँ पर एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर दोनों के कोफिशिएंट्स का सम देखिए भाई, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वन और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट है माइनस वन, इन दोनों का सम देखिए कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। और यदि sum of coefficients of x square and y square is equal to zero, तो जो पेयर ऑफ लाइन होती हैं वो दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती हैं, 90 डिग्री एंगल पर होती हैं। वही पिक्चर बन रही है यहाँ पर, ये होमोजीनियस इक्वेशन है जो दोनों ही लाइंस एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, लंबवत हैं बच्चों। वही पिक्चर जाग के आ रही है यहाँ पर। सो, मैंने जो आपसे कहा, मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ बच्चों, दो लाइंस के बीच में जो एंगल बाइसेक्टर्स की इक्वेशन है वो ये है। ऑब्वियसली एक होमोजेनियस इक्वेशन बनी है ये, चूंकि ये जो बाइसेक्टर्स होंगे ये दोनों भी उसी पॉइंट से पास होंगे जिस पॉइंट पर दोनों गिवन लाइंस इंटरसेक्ट कर रही थी।
जिस पर दोनों लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही थी बच्चों, और तो इसीलिए भाई दोनों इंटरसेक्ट कर रही थी जीरो जीरो पर, तो ये भी जीरो जीरो से पास हो रही है, होमोजेनियस इक्वेशन है, मतलब ओरिजिन से ही पास हो गया। आप देखिए जीरो जीरो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, यूं भी समझा जा सकता है। और अगली बात बच्चों, यहाँ पर एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट्स का सम जो है बच्चों वो जीरो, और आप जानते हो अगर किसी पेयर ऑफ लाइंस की इक्वेशन में एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट्स का सम जीरो होता है तो वो दोनों लाइन्स बच्चों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होती है, पेयर और बाइसेक्टर जो होते हैं वो हमेशा परपेंडिकुलर ही होते हैं। तो ये भी जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। और बाइसेक्टर ये थोड़ा बहुत मैथमेटिक्स आप लगा सकते हो बच्चों, मैंने थोड़ा सा काम आपके लिए छोड़ा क्योंकि वो, अ, थोड़ा सा बस केवल मैथमेटिक्स ही लगाना, उसमें हल्का फुल्का अलजेब्रा। पर ये जो भी कुछ लिखा बच्चों इसे नोट डाउन जरूर कर लीजिए, इसे नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा बच्चों। चलिए अब मैं यहाँ पर, अ, जो है एक दो हम छोटे छोटे से सम्स कर लेते हैं बच्चों। हमें एक सिंपल सी, अ, पेयर ऑफ लाइन की इक्वेशन दे रखी है साहब, अ, three x square plus six x y plus two y square, हम्म, या, अ, प्लस वाई स्क्वायर। चलिए आपको ये एक पेयर ऑफ लाइन की इक्वेशन दे रखी है बच्चों, दे रखी है आपको इसके एंगल बायसेक्टर्स की इक्वेशन बतानी है बस। Find out equation of angle bisectors of lines represented by following equation. Video को रोक करके कीजिएगा, बिल्कुल सिंपल है बच्चों। कंपेयर करेंगे, ए इक्वल्स टू थ्री आएगा, टू एच इक्वल्स टू सिक्स आएगा और बी इक्वल्स टू वन आएगा आएगा साहब। कंपेयर करेंगे, ए इक्वल्स टू थ्री आ गया, टू एच इक्वल्स टू सिक्स और बी इक्वल्स टू वन आ गया, तो एच इक्वल्स टू यहाँ पर थ्री आ गया। तो आपको, अ, जो है एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन बतानी, वो होगी x square minus y square over a minus b, और ए की वैल्यू थ्री है, बी की वैल्यू वन है, is equals to x y over h, और एच की वैल्यू थ्री है। तो आप चाहें तो स्कोर मल्टीप्लाई कर दें तो so that it becomes three x square minus two x y, minus three y square is equals to zero. Confirm है बच्चों कि वो जो इक्वेशन आएगी वो एक होमोजीनियस इक्वेशन ही होगी, और साथ में दोनों जो लाइंस होंगी यानी जो बाइसेक्टर्स आए वो दोनों परपेंडिकुलर होंगे, और इस बात की पुष्टि इस आधार पर भी की जा सकती है कि sum of coefficients of x square and y square is equals to zero. तो ये है बच्चों। और भी काम कर लेते, चलिए एक और क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं। इफ, अ, लिखिएगा बच्चों, if following pair of lines, if following pair of lines are representing, are representing equations of bisectors of each other, if following pairs of lines are representing bisectors of each other, then find relation between M and N.
वीडियो को रोक करके कीजिएगा बच्चों। आपके पास में ये एक पेयर ऑफ लाइन है, ये भी एक पेयर ऑफ लाइन है, ये दोनों एक दूसरे की बायसेक्टर्स हैं, मतलब इसकी बायसेक्टर ये है और इसकी बायसेक्टर ये है। देखिए डायग्राम से भाई आपके पास में एक पेयर ऑफ लाइन ये रही, L one equals to zero और L two equals to zero, ये आपके पास है भाई। एक लाइन है L one equals to zero, दूसरी लाइन है L two equals to zero है। वेल एंड गुड। पहली वाली इसकी लाइन ये है और इसकी लाइन ये है, भाई ये पेयर ऑफ लाइन को रिप्रेजेंट करेगी ना, तो ऐसा कुछ है हमारे पास। आ, थोड़ा सा डायग्राम को मुझे और सही करना चाहिए और उसी के लिए मैं काम करता हूँ। भाई ये है ऐसी लाइन, पहली वाली जो, एक सेकेंड एक सेकेंड मैं थोड़ा सा इसको और रेक्टिफाई कर देता हूँ, ये लीजिए अभी तकरीबन तकरीबन सही बन गया बच्चों। पहली वाली जो पेयर है वो इन दो लाइंस को रिप्रेजेंट कर रही है। मैंने इन दोनों को एक दूसरे के परपेंडिकुलर बनाया, ऐसा क्यों? क्योंकि आप देखिए यहाँ पर sum of coefficients of x square and y square zero है, मतलब ये दोनों लाइंस आपस में परपेंडिकुलर होंगी। तो आपके पास में ये आ गई। अब इन दोनों के बीच में ये जो दो इन दोनों लाइंस के बीच में जो दो एंगल्स बन रहे हैं उनके ऑब्वियसली दो बायसेक्टर आएंगे, एक बायसेक्टर ये आएगा और एक बायसेक्टर ये आएगा। अब विशेषता क्या है? विशेषता ये है कि साहब ये L one dash is equals to zero और ये L two dash is equals to zero है साहब। अब यहाँ पर क्या पिक्चर बन रही है कि एल वन और एल टू के बायसेक्टर्स कौन है, एल वन डैश और एल टू डैश, और एल वन डैश और एल टू डैश के बीच के जो बायसेक्टर्स हैं वो कौन है, एल वन और एल टू। भाई इसकी जो दो लाइंस हैं उनके बायसेक्टर्स हैं ये, और इसकी जो दो लाइंस हैं उसके बायसेक्टर हैं ये। क्वेश्चन बड़ा छोटा सा है, ये सब कुछ सिर्फ मैं आपको, अ, सिर्फ प्रॉब्लम क्लियर हो पाए इसी पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, अदरवाइज इस बात का उससे कोई बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं है, बस थोड़ा सा। लेकिन हमें क्या एक्चुअली कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में अगर हमें डायग्राम थोड़ा सा क्लियर हो जाए तो और एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है हमारा, जस्ट उसी लॉजिक से। तो आप देखिए, आप पहली वाली जो पेयर ऑफ लाइन है अगर आप उसे कंपेयर करें तो ए की वैल्यू वन आ रही है, टू एच की वैल्यू टू एम आ रही है और बी की वैल्यू बच्चों माइनस वन आ रही है। भाई इसे मैंने a x square plus two h x y plus b y square equals to zero से कंपेयर करा, मेरे को एक मिला वन, टू एच की वैल्यू ये और बी की वैल्यू ये। इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो एच की वैल्यू एम आ जाएगी। तो इसके बायसेक्टर की इक्वेशन क्या होगी, x square minus y square over a minus b, a minus b is equals to x y upon h, और एच की वैल्यू ये आ गई बच्चों।
आ गई भाई। आप इस पेयर ऑफ लाइन का बाइसेक्टर निकाल रहे हैं तो उसकी इक्वेशन है कोई x square minus y square upon a minus b equals to x y upon h हो जाएगी। अब क्या करोगे, इसे आप लोग नेक्स्ट स्टेप में लिख सकते हो x square minus y square minus two over m x y is equals to zero. Now if you solve this you will get x square minus two over m x y minus y square is equals to zero. ये आपके पास में आ गई बच्चों। ये जो इक्वेशन है उसके बाइसेक्टर की इक्वेशन ये, ये आ गई, आ गई। मैं आपसे बोलता इस पेयर ऑफ लाइन का एम बाइसेक्टर की इक्वेशन बताओ तो आप क्या करते हैं, x square minus y square upon a minus b equals to x y upon h, यही कुछ करते, कर दिया, well and good. And thereafter, thereafter आपने जो बाइसेक्टर की इक्वेशन निकाली वो ये है, और प्रॉब्लम बनाने वाला आपसे बोल रहा है कि इसकी जो दो लाइंस हैं उनके बाइसेक्टर की इक्वेशन ये है। आपके हिसाब से इसके बाइसेक्टर की इक्वेशन ये है और प्रॉब्लम बनाने वाला बोल रहा है कि बाइसेक्टर की इक्वेशन ये है। तो अब जब दोनों चीज़ें एक ही हैं तो फिर स्वाभाविक सी बात है बच्चों की जब दोनों बातें एक ही हैं, मतलब दोनों एक ही कर्व को रिप्रेजेंट कर रही हैं, तो दोनों इक्वेशन सेम होंगी। और मैंने आपसे पहले भी कहा है बच्चों कि ऐसा बहुतों बार कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में होता है कि एक ही कर्व की इक्वेशन को हम लोग अलग-अलग तरीकों से रिप्रेजेंट कर पाते हैं। तो उस स्थिति में हम क्या करेंगे बच्चों, दोनों इक्वेशंस को कंपेयर कर लेंगे। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन, यहाँ पर भी वन, यहाँ पर बच्चों एक्स वाई का coefficient minus two by m और यहाँ पर साहब टू एन, यहाँ पर वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट माइनस वन और यहाँ पर भी माइनस वन। जस्ट ये देखिए साहब, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन, यहाँ पर भी वन, यहाँ पर माइनस टू बाई एम, यहाँ पर टू एन और यहाँ पर माइनस वन, यहाँ पर माइनस वन, ये कैंसिल हो जाएंगे, टू से टू भी कैंसिल हो जाएगा। इत्मीनान से आप हल करके देखिए बच्चों, एम इंटू एन की वैल्यू आ रही है माइनस वन, एम डिनोमिनेटर में आ जाएगा, ये कैंसिल हो जाने के बाद फाइनली जो रेशो आ रहा है बच्चों उसको सॉल्व कर लेने के बाद भाई आप इसको इसके इक्वल कर दो या इसको इसके इक्वल कर दो, एक ही बात है बच्चों। फाइनली आपको एम एन का प्रोडक्ट जो मिलेगा वो माइनस वन मिलेगा। आपसे पूछा था एम और एन के बीच में रिलेशन, तो रिलेशन क्या आया बच्चों कि उन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो ऋण एक आ रहा है। भाई आपने इस पेयर ऑफ लाइन का बाइसेक्टर निकाला, वो ये आया, और प्रॉब्लम बनाने वाला बोल रहा है कि बाइसेक्टर इसका जो है वो ये है, तो दोनों बातें सेम ही होंगी। आप इसका उल्टा भी चल सकते हैं कि आप इसका बाइसेक्टर निकाल दें, आप कीजिएगा इसका बाइसेक्टर निकालिए और फिर आपके हिसाब से जो बाइसेक्टर आएगा वो जो होगा उसको इससे कंपेयर कर लीजिए, आपको डिट्टो यही आंसर मिलना है। श्योर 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 बात है बच्चों। चलिए तो इसे आप भी नोट डाउन कर लीजिएगा। डायग्रामेटिकली इसका क्या सिग्निफिकेंस है हम समझ सकते हैं। और बच्चों आप लोग जानते हो कि जो पेयर ऑफ लाइन आएगी, पेयर ऑफ Bisectors आएंगी, वो परपेंडिकुलर होंगी, और यही तो कारण है कि इसका जो पेयर ऑफ बाइसेक्टर आया है वो ये है और दोनों देखो परपेंडिकुलर हैं, हैं? और इसका जो बाइसेक्टर है वो ये है और ये दोनों भी परपेंडिकुलर हैं। चलिए हम लोग एक छोटा सा सम और कर लेते हैं बच्चों।
If one of the bisector, if one of the bisector between lines represented by following equation, if one of the bisector between lines represented by following equations is given by y equals to mx, y equals to mx, then establish a relation among A, H, B and M. Video को रोक करके कीजिएगा। देखिए आपके पास में ये दो लाइंस को रिप्रेजेंट कर रही है, कर रही है। इन दो लाइंस के बीच में दो एंगल बनेंगे, उन दो लाइन एंगल्स के दो बाइसेक्टर बनेंगे, उन दोनों में से एक बाइसेक्टर जो है साहब वो y equals to m x है। वो ये कह रहे हैं one of the bisector between lines represented by this equation is y equals to m x। तो आपको रिलेशन एस्टेब्लिश करना है एक जो ए बी एच और एम के बीच हो, तो कोई हर्ज नहीं साहब। चलिए हम लोग देखें, हमें पता है बच्चों इन दोनों लाइंस के बीच में जो दो बाइसेक्टर बनेंगे उनकी इक्वेशन होगी x square minus y square over a minus b is equal to x y over h. यही पिक्चर बनेगी। बहुत अच्छी बात भाई। इसके जो बाइसेक्टर्स बनेंगे वो ये होंगे, दो बाइसेक्टर्स आएंगे ऑब्वियसली, उनमें से एक बाइसेक्टर ये है, तो ये बाइसेक्टर जो है बच्चों वो उस बाइसेक्टर की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। भाई बाइस आपको मालूम है कि इस लाइन पर जो भी पॉइंट होगा वो इस पेयर को सेटिस्फाई करेगा, इस लाइन पर जो भी पॉइंट होगा वो इस पेयर को सेटिस्फाई करेगा। ये यूं कहा जाए कि ये जो लाइन पूरी की पूरी लाइन है वो इसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी, ये जो लाइन है वो इसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी। भाई कोई भी कर्व जिन किन्हीं पॉइंट से मिलकर बना होता है वो सभी पॉइंट्स उस कर्व की इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं, या कर्व पर आ, को वही सेटिस्फाई करेंगे जो पॉइंट्स उस पर लाई करें। ठीक उसी प्रकार से इस पेयर ऑफ लाइन को ये दोनों लाइंस की इक्वेशन भी सेटिस्फाई करेगी, और ठीक इसी तरह से जो बाइसेक्टर्स होंगे वो बाइसेक्टर्स की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। अब बाइसेक्टर की इक्वेशन ये है और वो बोल रहे हैं कि जो दो बाइसेक्टर उनमें से एक इक्वेशन ये है, तो ऑब्वियसली ये इक्वेशन बच्चों इस बाइसेक्टर की पेयर की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी। कराइए x square minus m x का whole square over a minus b is equals to x into m x upon h. अभी आप देखेंगे बच्चों x into x will become x square, जो कि लेफ्ट हैंड से राइट हैंड से कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा बच्चों। आराम से इत्मीनान से आप हल करके देख लीजिए। One minus m square over a minus b is equal to बच्चों एम ओवर एच। ये रिलेशन आपके पास में आ चुका और हल्का फुल्का आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी लिख कर सकते हो बच्चों। H into one minus m square is equal to m into a minus b, तो ऐसा भी लिखा जा सकता है और इसको अलग-अलग तरीकों से रीअरेंज करके भी लिखा जा सकता है।
हमें प्रूव करना है इस पेयर की लाइंस इस पेयर की लाइंस के साथ में इक्वली इंक्लाइंड है। हम एक काम करते हैं बच्चों, ये जो पहली वाली पेयर आपको दे रखी है इसके एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन निकालते हैं। और ऐसा क्यों कर रहे हैं अभी थोड़ी देर में समझ में आएगा बच्चों। X square minus y square upon a minus b is equals to x y upon h. और यहाँ अगर हम लोग बच्चों ए और बी की बात करें तो ए है ए स्क्वायर और बी है बच्चों बी स्क्वायर, और x y upon h, h क्या है, h into A plus B, ये है साहब। अब इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो हमें मिलेगा x square minus y square upon a minus b into a plus b, ये कुछ आ गया साहब। और राइट हैंड साइड पर एक्स वाई है ही सही, एच भी है और ए प्लस बी भी है। ए प्लस बी से ए प्लस बी क्या हो गया साहब, कैंसिल हो गया। और इस तरीके से हमारे पास में x square minus y square upon a minus b is equals to x y upon h आ गया, आ चुका साहब। इस तरीके से आपके पास में जो पहली वाली पेयर थी उसके एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन ये आ गई, और जो दूसरी वाली पेयर है बच्चों उसके एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन निकाले तो वो तो आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में ही दे रखी है। दूसरी वाली पेयर के एंगल बाइसेक्टर की इक्वेशन भी वही होगी जो, अ, पहली वाली पेयर की आई, डिट्टो सेम आ रही, देख लीजिए आप। भाई सेकंड वाली इक्वेशन तो आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में ही दे रखी है, तो x square minus y square upon a minus b equals to x y upon h. So आपके पास में बच्चों इन दोनों के एंगल बाइसेक्टर्स की इक्वेशन सेम आ रही है, और अगर दोनों के एंगल बाइसेक्टर्स की इक्वेशन सेम आ रही है मतलब दोनों के एंगल बाइसेक्टर सेम है। और ऐसा कैसे पॉसिबल है, जरा हम वो देखते हैं बच्चों। ये देखिए साहब, पहली वाली पेयर की पहली लाइन ये रही और उसकी दूसरी लाइन ये रही। भाई पहली वाली जो पेयर थी उसकी पहली लाइन ये रही L one equals to zero और L two equals to zero, ये रही साहब। ये कौन सी पहली वाली पेयर। और दूसरी वाली जो पेयर है साहब, और दूसरी वाली जो पेयर है मैं वो देखता हूँ साहब, चूँकि दोनों ही आपको होमोजेनियस इक्वेशन दिखाई दे रही है इसलिए एक बात तो कंफर्म है कि दोनों ही पेयर्स ओरिजिन से पास हो रही होंगी। दोनों कहाँ से पास हो रही होंगी बच्चों, ओरिजिन से। ये लीजिए साहब, ये आपके पास में कुछ ऐसी पिक्चर आई। अब पहली वाली पेयर जो थी वो L one equals to zero और L two equals to zero, और दूसरी वाली पेयर जो थी बच्चों वो L two equals to zero और L one dash equals to zero और L two dash equals to zero, ये है बच्चों। अब इनके जो एंगल बाइसेक्टर्स हैं, एल वन और एल टू का जो एंगल बाइसेक्टर है वो ये रहा, एल वन और एल टू का जो बाइसेक्टर है बच्चों वो ये रहा, और एल वन डैश और एल टू डैश का भी बाइसेक्टर जो है बच्चों वो यही है, क्योंकि आप देखिए ना दोनों के बाइसेक्टर्स की इक्वेशन सेम है, दोनों के बाइसेक्टर्स की इक्वेशन सेम है। सो यूँ कहा जा सकता है कि इनका जो बाइस, इनके जो बाइसेक्टर्स आ रहे हैं वो कॉमन आ रहे हैं। इनके बाइसेक्टर्स जो आ रहे हैं बच्चों वो क्या आ रहे हैं, कॉमन आ रहे हैं।
आप देखिए ना, जो बाइसेक्टर्स पहली पेयर के आए वही बाइसेक्टर्स दूसरी पेयर के भी आए, दोनों के बाइसेक्टर सेम आ रहे हैं। पहली पेयर के बाइसेक्टर भाई L1 और L2 के बाइसेक्टर जो आए वो ही दूसरी पेयर के आए। तो इससे हम लोग क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं भाई? ए-, एक बात हमको गिवन है कि हमें ये दो लाइंस गिवन थी, गिवन थी हमें ये गिवन और हमें दूसरी दो लाइंस गिवन थी, गिवन थी, और हमने ये देखा कि साथ दोनों के बाइसेक्टर सेम आ गए, आ गए। अब हमें ये प्रूव करना है कि पहली पेयर की लाइंस जो है वो इक्वली इंक्लाइंड है, मतलब यूँ कहा जाए कि पहली पेयर की पहली लाइन और दूसरी पेयर की जो पहली लाइन है उन दोनों के बीच में जो एंगल है वही एंगल पहली पेयर की दूसरी लाइन और दूसरी पेयर की दूसरी लाइन के बीच में है। हमें यही प्रूव करना है। चलिए तो हम लोग एक काम करते हैं बच्चों, आप पहले तो ये समझ लीजिए कि, अ, यहाँ पर अगर ये एंगल थीटा वन है तो ये एंगल भी थीटा वन ही होगा, होगा क्यों? क्योंकि आप ये जो रेड कलर से मैंने जो लाइन बनाई है बच्चों ये बाइसेक्टर है, मैंने ये जो लाइन बनाई है बच्चों ये बाइसेक्टर है, तो ये बाइसेक्टर है तो एंगल को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगी। सपोज कीजिए L1 और L2 के बीच का एंगल है टू थीटा वन, तो ये भी थीटा वन, ये भी थीटा वन। ठीक इसी तरह से ये जो बाइसेक्टर है ये L1 डैश और L2 डैश का भी है, तो बच्चों ये वाला एंगल अगर थीटा टू है तो ऑब्वियस सी बात है बच्चों ये वाला एंगल भी थीटा टू ही होगा, होगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, ये जो बाइसेक्टर है वो L1 और L2 का बाइसेक्टर है, मतलब वो इन दोनों के बीच के एंगल को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। फर्ज कीजिए L1 और L2 के बीच का एंगल है टू थीटा वन, L1 और L2 के बीच का एंगल है टू थीटा वन, तो अगर ये वाला एंगल थीटा वन है तो ये वाला एंगल भी थीटा वन होगा, क्योंकि वो बाइसेक्टर है, बाइसेक्ट कर रहा है। ठीक इसी प्रकार से यही बाइसेक्टर L1 डैश और L2 डैश के बीच का भी है, सो ये थीटा टू तो ये भी थीटा टू होगा बच्चों। सो आप देखिए इन दोनों के बीच में एंगल कितना होगा, इन दोनों के बीच में जो एंगल आएगा बच्चों वो आएगा theta two minus theta one आएगा। ठीक इसी तरह से इन दोनों के बीच में जो एंगल आएगा बच्चों वो भी कितना आएगा, थीटा टू माइनस थीटा वन। मतलब पहली पेयर की पहली लाइन और दूसरी पेयर की पहली लाइन के बीच में जो एंगल आ रहा है, दूसरी पेयर की और पहली पेयर की दूसरी लाइन के बीच में भी वही एंगल आ रहा है। भाई आपसे यही कहा है कि इसकी जो दोनों लाइंस हैं वो इसकी दोनों लाइंस के साथ में इक्वली इंक्लाइन है। अब इस पेयर में दो लाइंस हैं, इस पेयर में भी दो लाइंस हैं। आपको यह प्रूव करना था कि इसकी पहली पहली लाइन के बीच में जो एंगल है इसकी दूसरी दूसरी लाइन के बीच में भी वही एंगल है। तो ऐसा पॉसिबल है बच्चों इस स्थिति में, आप देख सकते हैं। मैं एक बार फिर से डायग्राम बना के समझाता हूं बच्चों। पहले तो आपने दोनों के बाइसेक्टर्स निकाले, मैं एक बार फिर से समझाऊंगा, थोड़ा सा आ, ध्यान दीजिएगा, ऐसा तो समझ में आ चुका होगा बट फिर भी और इससे एक अच्छा कंक्लूडिंग पॉइंट भी हमारे पास में आएगा बच्चों, वो भी हम उस बारे में बात कर लेंगे। देखिए सबसे पहले तो आप यहाँ पर देखें तो पहली वाली जो पेयर है बच्चों वो ये रही, वो ये रही L one equals to zero और L two equals to zero, पहली वाली पेयर है बच्चों। और दूसरी वाली जो पेयर है वो भी ओरिजिन से ही पास होगी, क्योंकि दोनों ही आपको जो पेयर्स की इक्वेशन दे रखी है बच्चों वो होमोजीनियस दे रखी है। ये मैं बार बार इसलिए बोला करता हूँ क्योंकि ये जानना जरूरी है बच्चों। केवल कोई आपने, आपने इस तरह की इक्वेशन देख ली और आपने बोल दिया कि साहब वो ओरिजिन से पास होगी, वो कंडीशन है कि वो होमोजीनियस भी होना चाहिए। सो साहब ये देखिए L one dash equals to zero और L two dash equals to zero, ये आपको दो लाइन्स हैं। आपको ये प्रूव करना है कि आपको ये प्रूव करना है कि जो एंगल इन दोनों के बीच है वही एंगल इन दोनों के बीच है, आपको यही प्रूव करना है। अब देखिए यहाँ एक और बात आपको गिवन है, इनडायरेक्टली आपको गिवन है कि दोनों के एंगल बायसेक्टर्स सेम आ रहे हैं। भैया आपने बायसेक्टर निकाला एक और दूसरा बायसेक्टर आपने निकाला ये, ये बायसेक्टर टू और ये बायसेक्टर वन, ये आपने बायसेक्टर निकाले निकाले साहब। अब बायसेक्टर तो दोनों के सेम आ रहे हैं, वो तो आपको क्लियर नजर आ रहा है, वो आपको उन्होंने दिया नहीं था लेकिन वो आपने निकाला तो आपको ये मालूम पड़ा। अब बच्चों बायसेक्टर जो होता है वो क्या होता है, इन दोनों लाइंस के बीच के एंगल को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। फर्ज कीजिए अगर ये एंगल थीटा वन है तो ये एंगल भी थीटा वन होगा, because bisector divides angle into two equal parts. Likewise this bisector will also divide into two equal parts. Suppose bisector is making angle theta two, theta two with second line, अगर वो सेकंड लाइन के साथ वो थीटा टू बना रहा है तो इधर भी थीटा टू ही बनाएगा। ये बना दिया इस तरह से साहब। तो अब आपको इन दोनों के बीच में एंगल कितना होगा बच्चों, आप डायग्राम से देख सकते हैं। अगर ये थीटा वन है, ये थीटा टू है, तो बचा हुआ कितना बचा, theta two minus theta one, और वही काम यहाँ पर भी होगा बच्चों। तो हम कह सकते हैं कि ये कुछ होगा। तो इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं साहब कि हाँ, आ, पहली पेयर की पहली लाइन और दूसरी पेयर की पहली लाइन के बीच में जो एंगल है वही एंगल पहली पेयर की और दूसरी पेयर की दूसरी लाइंस के बीच में है। डायग्राम बना लीजिएगा। अब यहां पर शायद किसी के जहन में आए कि सर ऐसा ऐसे भी तो पॉसिबल है, ऐसा ऐसे भी तो पॉसिबल है कि आ, ये आपके पास में पहली पेयर की दो लाइंस है और पहली पेयर की दो लाइंस और दूसरी पेयर की जो दो लाइंस हैं वो कुछ ऐसी हो जाएं। कैसी हो जाए बच्चों कि पहली, ये देखिएगा एक मिनट, ये एक लाइन आपके पास में ऐसी है और दूसरी लाइन आपके पास में ऐसी है। भाई ये देखिए इस तरह से, ऐसा भी तो पॉसिबल है कि आपने यहाँ पर ध्यान दें तो इन दोनों के बीच में जो एंगल है, ऐसा इस केस में भी तो पॉसिबल है कि इस, ये वाला जो एंगल है ये वाला एंगल भी सेम हो, पॉसिबल है, लेकिन इस केस में उनके बाइसेक्टर सेम नहीं आएंगे। भाई एक बात देखिए, आप यहां पर एंगल सेम ऐसे भी हो सकता है, लेकिन इसमें बाइसेक्टर सेम नहीं होंगे। लेकिन अगर बाइसेक्टर सेम है तब तो एंगल सेम होगा ही होगा। मेरे कहने का मतलब क्या है, मैं वो आपको बोल रहा हूं बच्चों कि अगर दो पेयर्स के बाइसेक्टर सेम है तो पक्की बात है उनके बीच में एंगल सेम होंगे। लेकिन अगर एंगल सेम है तो ये जरूरी नहीं है कि बाइसेक्टर भी सेम हो, क्योंकि देखिए इस केस में एक बात सर्टेन है कि अगर मान लीजिए आपने इसको थीटा एंगल से घुमा दिया तो इसको भी थीटा एंगल से घुमा दिया, तो नेचुरल सी बात है कि जो एंगल इन दोनों के बीच में वही एंगल इन दोनों के बीच में वो तो है। लेकिन क्या इन दोनों का ये जो ब्लैक कलर से जो आपने लाइंस बनाई है, क्या इन दोनों का जो बाइसेक्टर होगा वो ब्लू कलर वालों का बाइसेक्टर होगा? नहीं। लेकिन हाँ यहां पर कंफर्म है, यहां पर क्या कंफर्म है कि अगर बाइसेक्टर सेम है तो उनके बीच में एंगल सेम होगा। मैं यूं कह सकता हूं कि अगर मेरे पास में, मेरे पास में बच्चों एक लाइन ये है और दूसरी लाइन ये है, ये दो लाइन्स है। अब अगर मैं इन दोनों लाइन्स को घुमाऊं, ऐसे घुमाऊं कि दोनों को सेम एंगल से घुमाऊं, सेम एंगल से और अपोजिट डायरेक्शन में, अगर मान लीजिए इसको मैंने ऐसे घुमाया तो इसको ऐसे घुमाया, तो ये लाइन ऐसी हो गई, ये लाइन ऐसी हो गई। लेकिन इस केस में क्या होगा बच्चों, इनके बाइसेक्टर्स में कोई चेंज नहीं आएगा। अगर मैं एक, मैं इसे मिटा देता हूं, एक काम करता हूं बच्चों, मैंने जस्ट यही फंडा समझाने के लिए प्रॉब्लम आपको कराई है बच्चों। यहां पर आपके पास में एक लाइन ये है और एक लाइन ये है। अब अगर मैं इन दोनों लाइंस को बच्चों अपोजिट डायरेक्शन में इक्वल एंगल से घुमा दूं, भाई आपने इसे ऐसे घुमा दिया, इसे ऐसे घुमा दिया, तो नया, नई जो पोजीशन आएगी इस लाइन की वो ये आएगी, आएगी, ये आएगी बच्चों। लेकिन इस केस में इनके एंगल बाइसेक्टर में कोई चेंज नहीं आएगा। एंगल बाइसेक्टर फर्ज कीजिए इनका ये था तो वही का वही बना रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। अगर दोनों लाइंस को आपने बराबर एंगल से अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करा, अब अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करने का तरीका ये भी हो सकता था कि एक लाइन आपके पास में ये है और एक लाइन ये है, है आप ऐसे रोटेट कर देते कि इस लाइन को आप इधर ले आते और इस लाइन को आप इधर ले आते, तो नई पोजीशन जो आएगी वो कुछ ऐसी आ जाएगी, कुछ ऐसी आ जाएगी साहब, और यहाँ पर कुछ ऐसी पोजीशन आ जाएगी। तो इस केस में भी क्या होगा, इनके एंगल बाइसेक्टर में कोई चेंज नहीं आएगा। अगर दोनों लाइंस को आपने अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट किया, भाई एक को आप क्लॉकवाइज रोटेट कर रहे हो, दूसरे को एंटी क्लॉकवाइज है बाय द सेम एंगल, तो उनके एंगल बाइसेक्टर में कोई चेंज नहीं आएगा, उनके एंगल बाइसेक्टर में कोई चेंज नहीं आएगा। एंगल बाइसेक्टर जहां थे वहीं के वहीं बने रहेंगे। लेकिन, लेकिन अगर आपने दोनों लाइंस को, जैसे आपके पास में ये था, अब अगर आपने दोनों, भाई इस केस में इनका एंगल बाइसेक्टर कैसा बन रहा है, ये बन रहा है, बन रहा है। अब अगर मैं इन दोनों लाइंस को बराबर एंगल से घुमाता हूं और सेम डायरेक्शन में घुमाता हूं, सेम डायरेक्शन में घुमाता हूं, तो ये लाइन ऐसी हो जाएगी, ये लाइन ऐसी हो जाएगी, तो इस केस में उनका बाइसेक्टर शिफ्ट हो जाएगा, बाइसेक्टर भी चेंज हो जाएगा।
लेकिन अगर दोनों को आप सेम एंगल से अपोजिट डायरेक्शन में, भैया आप चाहो तो दोनों को पास में ले आओ या चाहो तो दोनों को दूर ले आओ, और ऑब्वियस सी बात है कि अगर एक डायरेक्शन में आप दोनों को पास ला रहे हो तो दूसरी डायरेक्शन में दोनों दूर होंगे भाई, क्योंकि आप दोनों लाइंस के बीच में दो एंगल बोलते हो ना, अगर आप इनके बीच में एक एंगल ये बोलते हो तो दूसरा एंगल अपने आप में ये होता ही होता ही। आप जानते हो बच्चों, अगर एक दोनों लाइन्स के बीच में एक एंगल थीटा है तो वन एटी माइनस थीटा होता ही है। सो अगर एक तरफ से आप लाइन्स को पास में लाओगे, भाई ये देखिए ये दो लाइन्स है आपके पास, अब एक तरफ से आप लाइन्स को पास में लाओगे तो दूसरी तरफ से दूर हो जाएंगे और एक तरफ से दूर करोगे तो दूसरी तरफ से पास हो जाएंगे, तो वो तो स्वाभाविक सी बात है। बट कुल मिलाकर ये कि अगर दोनों लाइंस को आप अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करते हो तो उनके एंगल बाइसेक्टर में कोई शिफ्टिंग नहीं आएगी। लेकिन अगर आपने दोनों को सेम डायरेक्शन में रोटेट कर दिया, दोनों को सेम डायरेक्शन में रोटेट कर दिया तो एंगल बाइसेक्टर शिफ्ट हो जाएगा। तो मैं यहां पर फिर बोल रहा हूं बच्चों कि दो पेयर्स के बीच में एंगल सेम होने के दो तरीके थे। आपने दोनों को अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करा हो, दोनों को सेम डायरेक्शन में रोटेट करा हो। अब सेम डायरेक्शन में रोटेट कर दिया जैसे आपने यहां पर, तो एंगल बाइसेक्टर भी शिफ्ट हो जाएगा, और अगर अपोजिट डायरेक्शन में किया तो शिफ्ट नहीं होगा। कुल मिलाकर समरी ये है कि अगर भैया दो पेयर्स, दो पेयर्स का एंगल बाइसेक्टर अगर सेम आ रहे हैं तो उन दोनों पेयर्स के बीच में एंगल सेम होंगे, लेकिन अगर एंगल सेम बन रहे हैं तो एंगल बाइसेक्टर भी सेम हो ऐसा जरूरी नहीं है, ऐसा हो भी सकता है और ऐसा नहीं भी हो सकता।